प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो सल्यूशन है कही ना कही उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्माहत्य बिल्कुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान देदू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबस कीमती चीज है चाहे कोई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद खुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा एकदम डारिक बोलू दिल से बोलू मेरा पहला नाशनल अवार्ट जो मुझे आज हमारे आदरनी अराश्टर पती जी के हातों से मिलेगा मैं बता नहीं सकता कि कितनी खुशी हो रही है आपको प उसे जूटने काओंगा मैं उस कक्षा में फेल हो गया था रिपोर्ट कार्ड लाते हुए मैं ये सोच रहा था कि आज घर में बड़ी कुटाई होने वाली जा है उस दिन मेरे पिता जी ने मुझे सामने बिठाया और बड़ी शांती से कहा देखो बेटा तुम करना क्या च चाहते हैं मैंने का पापा मैं स्पोर्ट में मन लगता है मेरा मैं खेल कूद करना चाहता हूं खिलाडी बनना चाहता हूं उन्होंने का ठीक है फिर उसमें ध्यान दो हम सपोर्ट करें साथ में थोड़ी पढ़ाई भी करो आप श्रास नहीं करोगे खेलते खेलते मैं माशि किस चीज़ में है तो आज मैं सोच भी नी सकता कि ये नैशनल अवार्ट कभी मेरे हाथ पे हो जाए ये अपने लाइफ की कहानी मैं आपको एक वज़े से सुना रहा हूँ कुछ तिन पहले अकपार में मैंने पढ़ा था कि एक आयाइटी के स्टूडेंट्स ने फासी लगा क अपनी जान दे दी एक्जाम में फेल हो गया था मैं कहीं ये भी पढ़ रहा था कि करीब आठ लाख लोग हर साल वर्ल्ड में अपनी जान खुद ले लेते हैं और उसमें तकरीबन डेड़ लाख लोग सिर्फ हिंदुस्तान से होते हैं और यंग लोगों में आत्महत्या के सबसे बड़े कारण जो होती है वो होती है पढ़ाई या फिर रिलेशन्शिप का स्ट्रेस क्यों तुम्हारी जान एक एक्जाम के माक्षीर से सस्ती हो गई है नहीं ऐसा क्या पढ़ा ही कर रहे हो इससे तो देश के लिए सरहत पे जाके जान लगा दो दाव पे चाहे कोई कुई भी बड़े से बड़ा स्ट्रेस हो लाइफ में एक बार इमेजन करो अपने माबाप की हालत अगर उन्हें पता चले कि तुमने अपनी जान ले लिए खुद कुशी कर लिए शायद आप सोच भी नहीं सकते कि उनको कैसा फील होता होगा मान लिया कि आपका स्ट्रेस बहुत बड़ा है पर इतने हलके में मत लो अपनी लाइफ को यार आपको पैदा करने वालों को जिन्दगी का सबसे बड़ा दुख दे के मत जाओ और पेरेंट से भी यही कहूंगा यही पूछना चाहूंगा कि कहां गया वो जमाना कहां गया वो जमाना जब आप लोग अ अपना स्ट्रेस कैसे बताएगा जब आप भी अपने फोन में आखे गार के बैटे हो और आपका बच्चा भी फेस्बुक पे फ्रेंड्स डून रहा है ऐसा क्यूं होता है कि जब बच्चे को हाथ पाउं पे चोट लगती है तो आप फट से डॉक्टर को भूला लेते हो ल लेना उतना ही ज़रूरी है जितना और किसी तकलीफ के लिए इसमें कोई शरम की बात नहीं है देखो मैं कितना भी ग्यान दे दू सोचना आपको खुदी है कि आपकी जान आपकी सबसे कीमती चीज़ है कोई स्ट्रेस आए ना तो उसको बोल देना बहुत अच्छा है अप अदर रखना दबा के रखना बिलकुल नहीं किसी दोस्त को बोल दो या अपने माबाप से शेयर करो मेरे एक फ्रेंड ने उस दिन वाट्साप पे एक बहुत काम की बात फौवर्ट की थी एक हास्पिटल की ओपन हार्ट सर्जिरी यूनिट के बाहर एक शेयर लिखा हुआ था मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ महां लिखा हुआ था कि अगर दिल खोल लेते अपने यारों के साथ तो आज खोलना ना पड़ता ओजारों के साथ भईया मुझे एक प्रॉमिस करो कि आज प्लीज आज एक प्रॉमिस करो कि टेंशन कोई भी हो सल्यूशन है कहीं ना कहीं उसका सल्यूशन है और वो सल्यूशन आत्महत्य बिलकुल नहीं है कभी नहीं है किसी हालत में नहीं है अपना ध्यान रखो, मिलते हैं फिर, तिल देन, नेक्स ताइम, गुद्बाइ, जय है